भाजपा विधायक और पूर्व पत्रकार शलब मनीत रिपाथी ने शुक्रवार को मुसल्मान समुदाय के प्रदर्शनों के बाद पुलिस हिरासत में पिटाई का एक वीडियो ट्वीग करते हुए लिखा रिटन गिफ्ट ये वीडियो वाइरल हो चुका है और सहारनपूर का बताया जा रहा है हाला कि सहारनपूर पुलिस ने भासकर से कहा कि इस वीडियो के सहारनपूर का होने की पुष्टी नहीं हुई है सहारनपूर में हुए फसाद और उसके बाद हुए एक्षन की पर्ताल से पहले आप इस खबर पर अपनी राये इस पोल के जरिये दे सकते हैं सहारनपूर के SSP आकाश्त उमर ने भासकर से कहा ये वीडियो सहारनपूर का नहीं है ठाने में बंद लोगों की पिटाई के कई और वीडियो भी वायरल हुए हैं दैनिक भासकर ने सहारनपूर में ऐसे ही लोगों के परिवारों से बात की जिनका दावा है कि वीडियो में देख रहे लोग उनके परिजन है और बेगुना है पीडितों के परिजन बोले, हमारे सबूत देखे पुलिस मुन्नी बेगम शहर के खत्ताखेडी इलाके में रहती है उनके पती फुरकान सोफा कारीगर है, बेटा अब्दुल समद भी पिता का हाथ बटाता है, उन्होंने हाल ही में नया घर बनाया है मुन्नी बेगम दावा करती है कि पिताई के वीडियो में देख रहे तीन लोगों में उनके पती फुरकान, पती के दोस्त मेहराज और उनके देवर के बेटे मुहम्मद कैफ भी है मुन्नी कहती है, मेरा बेटा अब्दुल समद चचेरे भाई मुहम्मद कैफ के साथ कमेटी के पैसे देने शाम को साड़े चार बजे घर से मोटर साइकल पर निकला था रास्ते में उन दोनों को पुलिस ने पकर लिया और ठाने में बंद कर दिया हाला कि इस बारे में SSP आकाश तोमर का कहना है कि जितने भी लोगों को गिरफतार किया गया है उनके खिलाफ पुलिस के पास पर्याप्त सबूत है SSP नहीं दिखा पाए सबूत जब हमने SSP से कैफ, समद, फुरकान और मेहराज के खिलाफ सबूत होने का सवाल किया तो उन्होंने दावा कि पुलिस के पास इन चारों के खिलाफ भी पर्याप्त सबूत है हाला कि उन्होंने कोई सबूत हमें दिखाया तो नहीं, लेकिन मुहया कराने का वादा किया। ये रिपोर्ट प्रकाशित होने तक पुलिस की तरफ से हमें कोई सबूत उपलब्ध नहीं कराया गया। इधर पुलिस का कहना है कि उपद्रव और हिंसा के मामले में जिन लोगों को गिरफतार किया गया है उनमें से कई के खिलाफ पुलिस के पास भीर में शामिल होने के सबूत हैं। ऐसे कुछ सबूत हमें दिखाए भी गए लेकिन जिन लड़कों को पकड़े जाने की परताल हम कर रहे थे। उनसे जुड़ा कोई सबूत पुलिस अफसरों ने हमें नहीं दिखाया। मुन्नी के मुताबिक उनके पती फुरकान अपने दोस्त मेहराज के साथ थाने में बच्चों के बारे में पता करने गए थे। जहां उन्हें भी हिरासत में लेकर बंद कर दिया गया। जब हमने फुरकान और मेहराज की गिरफतारी के बारे में पुलिस से सवाल किया तो SSP आकाश दोमर का कहना था सभी scientific evidence के आधार पर ही गिरफतारियां हुई हैं जिनके खिलाफ सबूत नहीं थे, ऐसे कई लोगों को छोड़ा भी गया है जितने भी लोगों को जेल भीजा गया है, उन सबके के खिलाफ हमारे पास परियाप्त सबूत हैं पीडितों ने भासकर को दिखाए CCTV फुटेज इन चारों को फिलहाल जेल भेज दिया गया है मुन्नी बेगम ने दैनिक भासकर को कुछ CCTV फुटेज दिखाए हैं, जिन में उनका बेटा समद भाई कैफ के साथ शुक्रवार शाम चार बज कर 38 मिनिट पर घर के पास ही मोटर साइकल पर खड़ा दिखता है मुन्नी बेगम का दावा है कि कैफ और समद ने पास की मस्जिद में नमाज पड़ी और उसके बाद सीधे घर आ गए थे परिवार का दावा है कि कैफ और समद को पुलिस ने बेवज़ा पकड़ा दोनों को सिटी कोतवाली ले जाया गया बाद में जब फुरकान और मेहराज उनके बारे में पूछने गए तो उन्हें भी वही बंद कर दिया गया पुलिस ने मेहराज को दंगाई बना दिया मेहराज शहर के मुबारक शाह मुहले के ठठेरो वाली गली में रहते हैं उनके छोटे भाई मुहम्मद इमरान दावा करते हैं मेरे बड़े भाई मेहराज पूरा दिन घर पर ही थे उन्होंने पास ही स्थित मस्जिद में नमाज पड़ी और फिर घर आ गए बाद में उनकी बीवी ने उनसे दही मंगाया दही लाकर वो सो गए शाम को उनके दोस्त फुरकान का फोन आया था जिसके बाद वो उनके साथ थाने चले गए थे अब पुलिस ने उन्हें दंगाई बना दिया है इमरान हमें एक विडियो दिखाते हैं जिसमें पुलिस लोगों को पीट रही है कुछ दीवार से मूँ करके खड़े हैं अपने भाई की पहचान करते हुए इमरान दावा करते हैं कि मेहराज को भी बहुत मारा गया इम्रान बताते हैं कि मेहराज से जब मुलाकात करने गए थे तब उन्होंने बताया कि पुलिस ने उन्हें बहुत बुरी तरहा पीटा और गालियां दी इम्रान ने हमें कई CCTV वीडियो भी दिखाए जिनमें उनके भाई मेहराज शहर में हुए उपद्रव के समय अपने घर के पास ही नजर आते हैं वो शाम को पास की दुकान से दही खरीट कर जाते हुए भी दिखते हैं SSP आकाश तो उमर कहते हैं शुकरवार को जो घटना क्रम हुआ वो एक बड़े दंगे में बदल सकता था पुलिस की जिम्मेदारी कानून व्यवस्था संभालने की है हम किसी गुनाहगार को छोड़ेंगे नहीं और बेगुनाह को सताया नहीं जाएगा जब हमने दोबारा वाइरल वीडियो के बारे में SSP से सवाल किया तो उनका कहना था ऐसे वाइरल वीडियो संग्यान में तो आए हैं लेकिन किसी वीडियो के सहारनपूर का हुने की पुष्टी नहीं हुई है मुन्नी कहती हैं पुलिस ये साबित करे कि मेरे बेटे और पती गुनाहगार है और फिर जो सजा देनी है दे हमारे पास उनकी बेगुनाही के सबूत हैं लेकिन हमारी कोई सुन ही नहीं रहा है जो उपद्रवी होंगे उनके घर चलेंगे बुल्डोज सहारनपूर में पुलिस प्रशासन ने उन दो लोगों को घरों पर बुल्डोज चलाया है जिनकी उपद्रव में भूमिका सामने आई थी इनमें से एक किराय के घर में रहता है क्या गिरफतार किये गए और लोगों के घरों पर भी बुल्डोज चल सकता है इस सवाल पर SP सिटी राजेश कुमार कहते हैं प्रशासन अपना काम कर रहा है आगे भी बुल्डोज चलेगा जिनके मकान अवैद पाए जाएंगे तो व पुल्डोज के खौफ से नींद उड़ी मुन्नी बेगम के परिवार ने हाल ही में कर्च लेकर नया घर बनाया है मुन्नी इस डर से रात को सो भी नहीं पा रही है कि कहीं उनका घर भी ना गिरा दिया जाए मुन्नी कहती है मेरा बेगुना बेटा और मेरे बेगुना पती जेल में है घर में अब कोई कमाने वाला नहीं है मेरी दो छोटी बेटिया है अब अगर ये घर भी गिरा दिया तो मैं कहां जाओंगी शुक्रवार को ऐसे शुरू हुई थी हिंसा पश्चमी उत्तर प्रदेश के सहारनपोर में शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद प जुकानों को निशाना बनाया गया था अब तक 84 गिरफतार 100 की पहचान पुलिस अब उप्तरव मचाने वालों की पहचान कर रही है अब तक 84 लोगों को गिरफतार किया गया है और 100 से अधिक की पहचान की गई है पुलिस आगे भी गिरफतारिया कर सकती है जो लोग प्रो करवाई ना करने से गलत संदेश जाएगा और आगे भी ऐसा ही उपद्रव हो सकता है कई लोगों का ये मानना है कि प्रशासन जरूरत से ज्यादा सक्त कारवाई कर रहा है और चपेट में कई बेगुनाह भी आ रही हैं परिवारों ने अपने सबूत सामने रख दिये हैं प्रशासन सकता है